Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आज संडे है और टाइम है अपनी संडे गार्डन अपडेट का। साथ ही में मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ कि हमारे आने वाले मार्च, फरवरी से लेके मार्च तक हमारे गार्डन को कौन से फ्लावर्स बिल्कुल खूबसूरत बनाने वाले हैं, जो बिल्कुल भर भर के फ्लावरिंग देते हैं। तो बिल्कुल ओवरव्यू के साथ साथ मैं उन फ्लावर्स के नाम भी शेयर करने वाली हूँ जो आने वाला springgarden हमारा बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर न्यू है मेरे चैनल पे तो इसे सब्सक्राइब करिएगा और पास ही में बेल आइकन को प्रेस। तो चलिए, सेंटर है हमारा हमारे बैकयार्ड गार्डन का और यहीं से शुरू करते हैं। यहाँ का ओवरव्यू देने के साथ साथ यहाँ पे जो कुछ प्लांट्स हैं, फ्लावर्स हैं, उनको भी मैं आपको बताऊंगी कि देखिए सबसे पहले जो ये हमारे बॉय एंड गर्ल प्लांटर में गजानिया लगे हुए हैं, तो अभी आपको फ्लावरिंग कम नज़र आ रही है, पर आपको बर्ड्स जो है ना वो दिखेंगे कि इसमें भरपूर मात्रा में बर्ड्स जो हैं वो बन रहे हैं। और कई सारी देखिए कितनी सारी कलियां हैं इसमें, और ये सारे ही बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं हमारे springgarden में। और बिल्कुल छोटे-छोटे से प्लांट्स हमने सीडलिंग्स लगाए थे, अब काफ़ी अच्छे से इस्टेब्लिश हो गए हैं और अब इनका टाइम है फ्लावरिंग का। तो फरवरी से स्टार्ट हो जाती है, जैसे जैसे हमारा थोड़ा सा फरवरी और स्पेंड होगा ये और भी ज़्यादा ब्लूमिंग करने लगेंगे और हमारे गार्डन को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाएंगे। तो फर्स्ट फ्लावर हमारे गजानिया के हैं जो हमारे फरवरी से लेके मार्च तक हमें बहुत ही बेहतरीन फ्लावरिंग देते हैं। और आगे बढ़ते हैं, आगे आने पर आपको कुछ हमारे ये इम्पेशंस के फ्लावर्स नज़र आएंगे, पूरे राउंड में रखे हुए हैं। तो ये इम्पेशंस भी बिल्कुल, ये तो हमारे देखिए दिसंबर से ही ब्लूमिंग कर रहे हैं और अभी तक ब्लूमिंग कर रहे हैं। जो हमारे टेरेस गार्डन पे रखा है उनमें तो ब्लूमिंग बहुत ही ज़्यादा भरपूर मात्रा में है, क्योंकि वो प्लांट मैंने पहले लगाए थे तो वो बहुत ही ज़्यादा पूरा उसमें तो आपको लीव्स नज़र ही नहीं आएंगी, सारे फ्लावर्स ही नज़र आ रहे हैं। पर यहाँ पे थोड़े से फ्लावर्स कम हैं, धीरे धीरे ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी ब्लूमिंग देने वाले हैं। तो सेकंड नंबर पे हमारे इम्पेशंस है। थर्ड नंबर पे जस्ट उसी के पीछे आपको हमारे डेंथस दिख रहे हैं, इसमें भी आपको देखेंगे बहुत सारी कलियां नज़र आ रही हैं और धीरे धीरे ये बहुत ही अच्छी, अ, फ्लावरिंग करने वाले हैं। ब्लूमिंग भी ज़्यादा आपको नज़र नहीं आएगी क्योंकि बहुत सारे फ्लावर्स मैंने हटा दिए हैं। तो थर्ड नंबर पे हमारे डेंथस हैं। फोर्थ नंबर पे ही हमारे सेंटर में रखा हुआ पिटूनिया आपको नज़र आएगा। कलरफुल है बहुत ही, कुछ रेड पर्पल ये सारे ही, अ, ब्लूम कर रहे हैं और देखिए काफ़ी अच्छे से इस्टेब्लिश हो गए हैं। मैंने आपको जब पहले इसका व्यू दिखाया था तो, अ, इसमें फ्लावर्स जो हैं वो नीचे के साइड में नहीं खिल रहे थे, पर अब नीचे भी खिलने लगे हैं। तो ये भी हमारा जो springgarden है उसका राजा है। राजा कहेंगे तो कम नहीं होगा क्योंकि पिटूनियाज इतनी अच्छी ब्लूमिंग करते हैं ना, जितनी अच्छी हमारी गुलदाउदी जनवरी, अ, दिसंबर जनवरी में ब्लूम करती है ना, उतनी ही अच्छे से पिटूनियाज हमारे फरवरी से लेके मार्च तक बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। पूरा प्लांटर ढक देने वाले हैं और पूरे फ्लावर्स इसमें आपको नज़र आएंगे आने, आगे आने वाले दिनों में।
तो कुछ इधर का भी आपसे ओवरव्यू शेयर कर लेती हूँ। तो देखिए, अभी भी हमारे क्रिसैंथेमम्स बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं। तो बहुत सारे क्रिसैंथेमम्स तो बिल्कुल मैंने हटा दिए हैं और सेव कर लिए हैं और अभी भी बहुत सारे हमारे प्लांट्स में जो है वो ब्लूमिंग हो रही है। तो वो यहाँ पे हमारे गार्डन को खूबसूरत बना रहे हैं। क्रिसैंथेमम्स हमारे दिसंबर टू जनवरी तक हमारे गार्डन को खूबसूरत बनाते हैं। अगर आपने थोड़े प्लांट लेट लगाए हैं तो वो फरवरी तक ब्लूम कर जाते हैं। फरवरी में ब्लूम करने वाला जो हमारा नेक्स्ट हमारा प्लांट है वो है डेलिया। देखिए बहुत ही खूबसूरत से प्यारे प्यारे से कलर्स में ब्लूम बिल्कुल करने लगा है और बहुत ही प्यारा सा कलर आपको ये दिखाती हूँ। देखिए ऑरेंज एंड बिल्कुल येलो शेड में बहुत ही खूबसूरत। और ये पर्पल वाला तो मैंने कटिंग से लगाया था, मेरा पिछले ईयर का प्लांट है पर्पल कलर वाला, उसी से मैंने दो तीन प्लांट की कटिंग लगाई है तो वो सारे ही ब्लूमिंग उनमें स्टार्ट हो गई है। और ये देखिए ये हमारा रेड कलर का ये अभी ब्लूम होना स्टार्ट हो रहा है। और कुछ देखिए आपको ये हमारे सिंगल पेटल वाले नज़र आएंगे। जो ये सारे सिंगल पेटल वाले हैं वो मेरे बीच से ग्रो हुए हैं। सीडलिंग मैंने की थी ये सिंगल पेटल वाली, तो वो हैं। तो ये सारे सिंगल पेटल वाले हों चाहे ये हमारे डबल पेटल वाले, ये हमारे springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। देखिए बिल्कुल भरपूर मात्रा में इनमें कलियां बन रही हैं, कई सारी कलियां आपको नज़र आएंगी और ये सारे ही बिल्कुल ब्लूम होने वाले हैं हमारे फरवरी टू मार्च तक ये हमारे गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। देखिए ये भी बहुत ही प्यारा सा कलर और एक ये हमारा येलो कलर का काफ़ी खूबसूरत सा डेलिया। तो डेलिया हमारे गार्डन को फरवरी से लेके मार्च टू अप्रैल तक हमारे गार्डन में रहता है और बहुत ही खूबसूरत बनाता है। नेक्स्ट नंबर पे ये हमारे आपको आगे जो नज़र आ रहे हैं कैलेंडुला, और ये जो है बहुत ही खूबसूरती से ब्लूम करते हैं और धीरे धीरे ये बहुत ही ज़्यादा घने हो जाएंगे और आपके गार्डन को और भी खूबसूरत बनाएंगे। देखिए कितने प्यारे प्यारे से कलर्स जो हैं वो हमारे गार्डन में आए हैं और बिल्कुल ये बहुत ही खूबसूरत से ब्लूम करने वाले हैं और हमारे springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। नेक्स्ट नंबर पे हमारे नेस्ट्रेशियम हैं, ये भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं, हमारे springgarden को काफ़ी कलरफुल बनाते हैं। और मेरे पास जब जो मैंने इनकी सीडलिंग की है तो बहुत ही प्यारे प्यारे से कलर्स निकल के आए हैं। येलो है, ऑरेंज है, लाइट येलो है, लेमन कलर में बहुत ही प्यारा बिल्कुल। और नेक्स्ट नंबर पे आते हैं हमारे अजेलिया। अजेलिया भी हमारे springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाता है। देखिए एकदम लाइट पिंक सा शेड है ये और इसमें भी आप कलियां देखिए कितनी सारी कलियां हैं और बहुत सारी कलियों के साथ ये हमारे springgarden को और भी खूबसूरत बनाने वाला है। इस साइड में आते हैं, इस साइड में भी हमारे छोटे वाले कुछ क्रिसेंथेमम्स रखे हैं और नीचे के साइड में मैंने सारे पिटूनियाज लगा दिए हैं। और इस साइड में आते हैं तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट नंबर पे मैं आपको डेजी दिखाती हूँ। डेजी भी बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग करने वाला है आपके springgarden में। देखिए पूरा इसने प्लांटर जो है, इस एक प्लांट ने पूरे प्लांटर को कवर कर लिया है और कुछ ही दिनों में इतने सारे इसमें बर्ड्स आएँगे कि ये पूरा फ्लावर से ढक जाएगा। तो ये डेजी की जितनी भी वैरायटी होती है ना, ये देखिए ये छोटे वाले हैं, डेजी की बिग साइज़ वाले भी फ्लावर आते हैं, पर्पल कलर के आते हैं, बहुत सारे कलर्स में और बहुत सारे वैरायटीज़ में आते हैं डेजी। तो डिफरेंट डिफरेंट जितनी भी डेजी की वैरायटी है ना, वो हमारे springgarden में बहुत ही खूबसूरती से ब्लूम करती है और हमारे wintergarden को और भी खूबसूरत बनाती है। February टू मार्च तक हमारा springgarden बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है इन डेजीज से। नेक्स्ट नंबर पे आते हैं और इस साइड में देखिए, इधर का भी व्यू आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे ऊपर साइड में सारे हमारे डेलिया हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के। ये देखिए, ये बाई कटिंग मैंने ग्रो किया है। एक प्लांट मैं लेके आई थी जिसकी ब्रांच बिल्कुल टूट गई थी, तो यहाँ पे क्रिसेंथेमम लगा हुआ आपको नजर आएगा। जस्ट मैंने इसी ब्रांच में लगा दिया था। आप देखिए ये ब्रांच पे कलियाँ भी आ गई हैं और बहुत ही अच्छे से ये खिलने वाला भी है। कोई प्लांट मैं लेके आई थी उसी में से टूट गया था, शायद इसी में से उसका ब्रांच टूटा था, सेम कलर नज़र आ रहा है। तो ये सारे ही देखिए ब्लूम होने के लिए रेडी हैं। और जो कटिंग मैं बता रही थी, देखिए ये, ये भी दूसरी कटिंग है। हमारा मदर प्लांट जो है ना वो उधर ड्राम प्लांटर में है। तो यहाँ पे एक फ्लावर खिला था, वो मैंने ले लिया था पूजा के लिए। तो ये भी हमारे इस तरीके से गार्डन को खूबसूरत बनाने वाला है। नेक्स्ट नंबर पे आते हैं, ये आ जाते हैं हमारे एनुअल क्रिसेंथेमम। और ये एनुअल क्रिसेंथेमम देखिए बहुत ही प्यारी सी ब्लूम करते हैं हमारे springgarden में। पूरी कलियाँ से भरा हुआ है ये प्लांट और ये पूरा ही खिलने वाला है। पूरा आपको जो ये ग्रीन ग्रीन नज़र आ रहा है ना, कुछ दिन में वाइट वाइट से फ्लावर्स इस पे बहुत सारे नज़र आएँगे। सारा कितनी सारी कलियाँ इसमें बनी हुई हैं और ये बहुत ही खूबसूरती से ब्लूम करता है, हमारे springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाता है। और पीछे साइड में आपको प्रिमुला नज़र आएगा, प्रिमुला भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है हमारे springgarden में। और इधर साइड में सारे पिटूनियाज रखे हुए हैं, तो ये पिटूनियाज तो हमारी आगे ब्लूम करने ही वाले हैं। आगे आ जाते हैं, देखिए यहाँ पे बेसिल्स के मैंने प्लांट लगाए हैं, अभी इनमें कलियाँ नहीं आई हैं। February, मिड February और लास्ट February तक ये भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करेंगे। टिल हमारे मार्च अप्रैल तक ये ब्लूमिंग करेंगे। इसके बाद नंबर आता है, देखिए ये हमारे सिनेनेरिया की जो सीडलिंग मैंने की थी, तो इसमें भी कुछ दिन में कलियाँ आके ये बहुत ही अच्छी से भरपूर फ्लावरिंग करने वाला है।
तो ये है कुछ व्यू हमारे बैकयार्ड गार्डन का। आगे भी आपसे शेयर करती हूँ कि कुछ हमारे पेरेनियल प्लांट भी हैं जो आ, हमारे springgarden को खूबसूरत बनाते हैं, जो हमारे समर प्लांट्स हैं। तो springgarden में कुछ पेरेनियल प्लांट भी हैं। ये सारे तो हमारे सीजनल प्लांट हो गए, पेरेनियल प्लांट भी आपसे मैं शेयर करूँगी। पेरेनियल प्लांट में देखिए ये हमारे कैलेंचोज जो हमेशा ही आपके पास रहने वाले हैं, इस समय कलियों से पूरे भरे हुए हैं और बिल्कुल बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करने वाले हैं। आगे आने वाले दिनों में मार्च तक ये ब्लूमिंग करेंगे। देखिए कितने सारे बर्ड्स जो हैं वो आए हुए हैं, इन्होंने प्रोड्यूस किए हैं और ये भी बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं हमारे springgarden को। और कैलेंचोस की ही एक वैरायटी आपको मैं इधर दिखाऊं, ये देखिए डिफरेंट कैलेंचोस की वैरायटी है। इसके लीव्स आप देखेंगे इस तरीके से हैं और इसमें भी देखिए कितने सारे बर्ड्स आए हैं। इसमें येलो कलर के फ्लावर खिलते हैं। मैं एक प्लांट लेके आई थी पिछले ईयर और बाई कटिंग आप देख रहे हैं मैंने कितने सारे इसके प्लांट्स बनाए हैं और सारे में ही कलियां जो हैं वो भरपूर मात्रा में निकली हैं। तो कुछ दिन में यहाँ पे पूरे येलो येलो से फ्लावर आपको कैलेंचोज में नज़र आएंगे। हमारा February टू मार्च तक ये बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाला है। और इधर हमारा फाउंटेन हमारे गार्डन को खूबसूरत बनाता हुआ, नीचे कुछ हमारे अभी क्रिसेंथेमम्स ही हैं, साथ ही में हमारे जो छोटे वाले मैरीगोल्ड होते हैं ना, चाहे वो छोटे वाले मैरीगोल्ड हों, चाहे ये हमारे रेड वाली वैरायटी हो, ये भी हमारे springgarden तक चलने वाली है। आगे बढ़ते हैं, चलिए इस साइड का व्यू भी आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे भी कुछ हमारे क्रिसेंथेमम सभी ब्लूम कर ही रहे हैं। और आगे आने वाला जो हमारा February टू मार्च है वो हमारे रोजेज़ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो रोजेज़ में उतनी ज़्यादा ब्लूम नहीं होती जितना हमारे February से लेकर मार्च तक में होती है। तो ये भी हमें बहुत ही खूबसूरत से बेहतरीन से ब्लूमिंग देने वाला है आगे आने वाले दिनों में। देखिए ये हमारी मिनिएचर वैरायटी वाले हमारी सनफ्लावर, ये भी बहुत ही प्यारी सी ब्लूमिंग करते हैं हमारे springgarden में। और आप इनकी सीडलिंग अगर आपने नहीं की है तो आप इसके तैयार पौध भी ला सकते हैं और बिल्कुल February के मौसम में आप इनकी सीडलिंग भी कर सकते हैं। और ये आपके springgarden को ही नहीं, आपके समर गार्डन को भी बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। तो ये देखिए बिल्कुल ऑलमोस्ट मेरा ब्लूमिंग करने लगा है, क्योंकि ये सेल्फ सीडलिंग से ग्रो हुआ है। और बिल्कुल हर साल ही ये जो मिनिएचर वैरायटी वाले सनफ्लावर है ना, अगर आप एक बार लगाएंगे तो आपके गार्डन में हर साल बिल्कुल सेल्फ सीडलिंग से ये ग्रो होने वाले हैं। तो नेचर भी हमें बहुत ही प्यारे प्यारे से सरप्राइजेस देता है और गिफ्ट भी देता है। तो अगर आप गार्डनिंग कर रहे हैं तो इस तरीके से प्यारे प्यारे से सरप्राइजेस आपको मिलने वाले हैं बिल्कुल। और ये हमारी springgarden में बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। तो ये मिनिएचर वैरायटी वाले जो हमारे सनफ्लावर हैं, देखिए इधर भी कुछ प्लांट हैं और साथ ही में ये आपको आगे रखा हुआ नजर आएगा स्टॉक का प्लांट। तो आगे आने वाले दिनों में ये भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करेगा। देखिए बिल्कुल बर्ड्स जो है ना वो काफ़ी भरपूर मात्रा में इनमें बने हुए हैं और कुछ में देखिए ये येलो कलर का है, उधर पर्पल कलर के फ्लावर भी खिलने लगे हैं। तो आगे आने वाला जो समय है February टू मार्च, ये बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाला है। इसके बाद नंबर आता है फ्रेंड्स हमारे रेननकुलस का, और रेननकुलस भी आपको बहुत ही बेहतरीन फ्लावरिंग देते हैं। मार्च से लेके अप्रैल तक देखिए इनमें कई सारे बर्ड्स बन रहे हैं और फ्लावर्स खिल रहे हैं, तो ये भी आपके गार्डन को खूबसूरत बनाने वाले हैं आगे springgarden में। इसके बाद देखिए ये हमारे आइस प्लांट काफ़ी अच्छे से इनकी ग्रोथ हो गई है, बिल्कुल सीड्स के थ्रू मैंने ग्रो किया था और ये भी आगे आने वाला springgarden को और भी खूबसूरत बनाएंगे और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये है हमारे एस्टर के प्लांट और पूरे ही ब्रांचेस में बर्ड्स जो है वो आए हुए हैं और ये हमारे springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमारे बिगोनियाज, ये भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं, हमारे springgarden को खूबसूरत बनाते हैं। साथ ही में साल्विया भी बहुत ही अच्छी कलर वेरिएशन ऐड करता है। और ये देखिए ये हमारे डेजी के फ्लावर हैं और ये भी डेजी जो है पूरे बर्ड से जो है वो भरा हुआ है और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाला है हमारे springgarden में। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये हमारी पेंजीज, ये भी बहुत ही खूबसूरती से ब्लूमिंग करते हैं और हमारे आगे आने वाला जो springgarden है बहुत ही खूबसूरत बनाएंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये हमारे डॉग फ्लावर की वैरायटी है और देखिए बिल्कुल इनमें फ्लावरिंग जो है वो बिल्कुल स्टार्ट हो गई है। मैंने सीड्स लगाए थे और सब में ही बर्ड्स आए हुए हैं, तो ये भी आगे आने वाला जो springgarden है उसको खूबसूरत बनाने वाले हैं। में आप देखेंगे तो हमारे सारे बुगनवेलिया भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। हालांकि अभी भी मुझे इनमें बहुत सारा काम करना है, तो February में मैं इनकी बहुत सारी प्रूनिंग भी करने वाली हूँ, इनको अच्छे से फर्टिलाइज भी करने वाले हूँ। फिलहाल ये बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। देखिए आप पूरा रेड रेड सा यहाँ पे हो रखा है, पीछे वाइट है, ये पिंक वाले हैं। तो बुगनवेलिया भी हमारे springgarden में बहुत ही कलर ऐड करते हैं। तो बिल्कुल अगर पेरेनियल प्लांट आप ऐड करना चाहते हैं तो February में आप ये प्लांट जरूर बाय करिएगा बुगनवेलिया का, आपके पास आपके गार्डन में हमेशा रहने वाला है। और ये देखिए ये हमारे सिंगल पेटल वाले जो मैंने बिल्कुल बाय सीड्स ग्रो किए हैं। और ये देखिए ये पर्पल वाला जिसकी कटिंग्स मैंने लगाई थी ना, ये, अ, मेन प्लांट मेरे इसी ड्राम में था। और ये भी देखिए आपको आगे आने वालों दिनों में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाला है कॉस्मोस। तो कॉस्मोस की ही एक वैरायटी है ये, बहुत ही खूबसूरत से देखिए सारे बर्ड्स आए हुए हैं, कुछ दिन में बहुत ही अच्छा कलर देंगे ये हमारे गार्डन में। साथ ही में हिबिस्कस की जो हमारी चिली हिबिस्कस है ये भी देखिए बहुत ही अच्छा springgarden को बनाते हैं। यूफोरबिया मिली भी आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर, अ, वेरिएशन ऐड करते हैं आपके गार्डन में, तो ये भी बहुत ही खूबसूरती से ब्लूमिंग करते हैं। और बालसम भी देखिए सेल्फ सीडलिंग से ग्रो भी हो गया है और यहाँ पे फ्लावरिंग भी करने लगा है। तो इस तरीके से हमारे बालसम भी हमारे springgarden को खूबसूरत बनाते हैं। आप इस समय इसकी सीडलिंग कर सकते हैं। साथ ही में आप देखें हमारे एक्सोरा में भी भरपूर मात्रा में कलियाँ आ गई हैं और कुछ ही दिन में ये भी ब्लूमिंग करने वाले हैं। तो बिल्कुल अगर आपके पास एक्सोरा वगैरह हो तो उनमें आप अच्छे से फर्टिलाइज़र वगैरह ऐड कर दीजिए और ये आपके springgarden को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाले हैं। तो कुछ पेरेनियल प्लांट में भी अच्छे से आपको खाद वगैरह ऐड करना है ताकि वो February से लेकर मार्च तक आपको काफ़ी खूबसूरत ब्लूम ब्लूमिंग दें। इधर में ये देखिए हिबिस्कस, तो हिबिस्कस की भी जो हमारी हाइब्रिड वैरायटी है वो हमारे February टू मार्च तक बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देती है। तो ये कुछ इधर का व्यू है और इधर हमारी सारी कॉस्मोस के प्लांट काफ़ी खूबसूरत से घने हो गए हैं। आगे आगे डेलियाज लगे हुए हैं, कुछ हमारे डेजी में देखिए बिल्कुल कलियाँ आ गई हैं। और इस साइड में हमारे बिग साइज वाले मैरीगोल्ड बहुत ही खूबसूरत बना रहे हैं। हॉलीहॉक के प्लांट भी देखिए काफ़ी अच्छे से इस्टेब्लिश हो गए हैं और ये आगे आने वाले springgarden को आपको बहुत ही खूबसूरत से फ्लावरिंग देने वाले हैं। यहाँ पे मेरे सिंगल पेटल और डबल पेटल दोनों दोनों लगे हुए हैं और ये भी springgarden में बहुत ही खूबसूरत खूबसूरती ऐड करेंगे। गार्डन में पीस लिली जो है वो हमारे इंडोर गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं। पीस लिली में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग होती है February से मार्च तक। इसके अलावा जो हमारे बल्बियस प्लांट हैं जैसे हमारे लिली के हो गए एमरेसिस लिली, ये हमारी एमरेसिस लिली बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देते हैं। हमारे February से लेके मार्च तक बल्ब से ग्रो होते हैं और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। इनका सीज़न ही February से लेके मार्च तक ब्लूमिंग का होता है। तो बिल्कुल अगर आपने एमरेसिस लिली आपके गार्डन में नहीं है तो आप इसके बल्ब को अभी परचेस करिए स्टार्टिंग फैब में और बिल्कुल उसे लगाइए। February के लास्ट और मार्च में वो आपको बेहतरीन ब्लूमिंग देने वाले हैं। तो इधर हमारे कुछ खूबसूरत से पिटूनियाज बिल्कुल बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग दे रहे हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पसंद आया होगा और साथ ही में हमारे बैकयार्ड गार्डन का ओवरव्यू भी। तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा, फिर मिलूँगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you friends. Bye.